अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my channel. So guys, video में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं आपके पास फ़ौरन से पहले नोटिफिकेशन आ जाए और आप फ़ौरन से पहले देख लें वीडियो को। और अगर आप इंस्टाग्राम पर हैं और अगर अभी तक आपने मुझे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पर भी जाएं और मुझे फॉलो करें। भाई किस बात का इंतज़ार है, जल्दी से क्विकली इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। और आप मुझे फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं तो यूट्यूब पे भी सब्सक्राइब कर लें। सो, यहाँ पर आ, इस वीडियो में मैं आपके साथ detailed eye makeup look share करूँगी। फेस के ऊपर जो मैंने बेस और मेकअप वगैरह एक्सेट्रा एक्सेट्रा अप्लाई किया हुआ वो मैं अपनी प्रीवियस वीडियो में आपके साथ डिटेल शेयर कर चुकी हूँ। बेसिकली ये मैंने ब्राइडल बेस अप्लाई की है। ब्राइडल बेस आप किस तरह से लॉन्ग लास्टिंग बना सकते हैं, किस तरह से अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ प्रीवियसली ब्राइडल बेस वाली वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ। इस वीडियो में मैं आपके साथ कंप्लीट और detailed eye makeup look share करूँगी। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने फोकल एयर की आई शेडो पैलेट से ब्राउन शेड पिक किया है और उसे अपने क्रीज लाइन पर अप्लाई किया है। सेकंड मैं डार्कर ब्राउन शेड अप्लाई कर रही हूँ। सेम क्रीज लाइन के ऊपर मैं इस शेड को ब्लेंड करूँगी। पहले मैंने लाइट ब्राउन शेड अप्लाई किया है, उसके बाद मैं डार्क ब्राउन शेड अप्लाई कर रही हूँ। क्रीज लाइन पे अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैं कट क्रीज करूँगी। अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि आप सेम वही आई शेडो पैलेट्स यूज़ करें जो मैं यूज़ कर रही हूँ। जो भी आपकी फेवरेट आई शेडो पैलेट्स हैं उसमें से सिर्फ आपने सेम कलर्स पिक करने हैं। अगर आप ऐसा आई मेकअप लुक अचीव करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ कलर थीम सेम रखनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं मिस रोज़ के कंसीलर से जो है वो कट क्रीज कर रही हूँ। मिस रोज़ का कंसीलर यहाँ पे मेरे पास लाइट शेड में मौजूद है और इससे मैं कट क्रीज करूँगी।
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. When there's no hope loving for you who
cut crease करने के बाद मैं डार्कर ब्राउन शेड पिक करूँगी। अगेन जैसे मैंने आपको कहा, आप किसी भी आई शेडो पैलेट से कहीं से भी शेड पिक कर सकते हैं। सो यहाँ पे मैंने क्रिस्टीन की कॉन्टूर किट से डार्कर ब्राउन शेड पिक किया है और उसे जस्ट मैं अपने कॉर्नर we area पे ब्लेंड कर रही हूँ। आप देख सकते होंगे जिस तरह से मैं ब्रश की मूवमेंट कर रही हूँ और जिस तरह से मैं शेड को कॉर्नर we area पे ब्लेंड कर रही हूँ।
simply let fade.
सो, यहाँ पे एक पेंसिल ब्रश के ऊपर मैंने ब्लैक शेड पिक किया है। ब्लैक शेड आप अगेन किसी भी आई शेडो पैलेट से पिक कर सकते हैं। मैंने ब्लैक शेड लिया है कैलाजोना की आई शेडो पैलेट से और उसको मैं कॉर्नर we area पे ब्लेंड कर रही हूँ। बहुत ही लाइट हैंड के साथ मैं ब्लेंड करूँगी, मुझे बहुत ज़्यादा डार्क ब्लैक नहीं करना है, एक ब्लेंडेड ब्लैक लुक देना है, एक स्मूथ ब्लैक लुक देना है। सो पेंसिल ब्रश से अप्लाई करने के बाद मैंने बिल्कुल एक क्लीन ब्रश लिया है और उससे मैं ब्लैक शेड को ब्लेंड कर रही हूँ कॉर्नर we area पर।
When there's no hope hiding, no chance concealing.
सो, यहाँ पे मैं आपको दो शेड्स दिखा रही हूँ। ये दो शेड्स जो है मैं आईलिड एरिया पर अप्लाई करूँगी। कैलाजोना की आई शेडो पैलेट से ये मेटालिक गोल्ड टाइप का शेड है और फोकल एयर की आई शेडो पैलेट का जो मेटालिक गोल्ड शेड है उसकी उसमें शिमर ज़्यादा है, उसमें शाइन और ग्लो ज़्यादा है as compare with the Kalazona one. तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कैलाजोना का शेड अप्लाई करूँगी एक बेस बनाने के लिए, ताकि जब मैं फोकल एयर वाला मेटालिक गोल्ड शेड अप्लाई करूँ तो वो बहुत ज़्यादा जो है वो थोड़ा सा निखर कर ज़रा ग्लो करता हुआ सामने आए। सो, इस तरह से आप फिंगर या ब्रश की हेल्प से जो है वो कैल कैलाजोना वाला metallic gold shade eyelid area पर अप्लाई कर सकते हैं, जिस तरह से मैं अप्लाई कर रही हूँ। इसको अप्लाई करने के बाद मैं फोकल एयर वाला मेटालिक गोल्ड शेड अप्लाई करूँगी। इससे यह आप वाज़ेह फ़र्क देखेंगे कि फोकल एयर वाला जो मेटालिक गोल्ड शेड है ना वो अचानक से स्पार्क एक दे देगा, एक ग्लो दे देगा, मतलब आपकी शाइन को ना एनहेंस कर देगा।
Feel uninvited. Left home in West L A, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger.
I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm over fighting, I just can't wait.
सो, यहाँ पे ये वाइटिश सिल्वरिश मेटालिक शेड है जो मैंने आईब्रो बोन पे अप्लाई अप्लाई किया है और इनर we area पर अप्लाई किया है। उसके बाद मैं लोअर लैश लाइन का मेकअप कंप्लीट करूँगी। सेम मैंने ब्राउन शेड पिक किया है, उसे मैं लोअर लैश लाइन पे ब्लेंडेड मोशन में अप्लाई कर रही हूँ। ब्राउन शेड को ब्लेंडेडली अप्लाई करने के बाद मैं एक ब्लैक शेड अप्लाई करूँगी। सेम मैंने कैलाजोना की आई शेडो पैलेट से ब्लैक शेड पिक किया है और उसे मैं एक स्मज लाइन की तरह अपने लोअर लैश लाइन पे अप्लाई करूँगी। आफ्टर this मेरा आई मेकअप ऑलमोस्ट कंप्लीट है। यहाँ पर मैं अप्लाई कर रही हूँ फोकल एयर का हाइलाइटर, ग्लो हाइलाइटर, और इसे मैं अपने हाईलाइटेड पॉइंट्स पे अप्लाई करूँगी। आफ्टर अप्लाइंग the highlighter मैं अप्लाई करूँगी आईलाइनर। आईलाइनर के साथ ही मैं अप्लाई करूँ कर दूँगी eyelashes. Then after this मैं अप्लाई करूँगी लिपस्टिक।
Tonight, I'd lie for you, baby. Honestly, honestly, honestly.
अच्छा, लिपस्टिक के लिए यहाँ पे मैं ये ग्लैमरस फेस का लिप लाइनर अप्लाई कर रही हूँ। लिप लिप्स को आउटलाइन करने के बाद यहाँ पे मैं ए एस एम आर्टिस्ट्री का एक लाइक रोज़ी रेड कलर है, लाइक जैसा रोज़ का रेड कलर होता है ना, लाइक मरूनिश रेड कलर, वो शेड अप्लाई करूँगी। थोड़ा सा ओम्ब्रे इफ़ेक्ट देने के लिए यहाँ पे मैं कंसीलर से जो है वो लाइट कर रही हूँ, लेकिन ओम्ब्रे इफ़ेक्ट तो इतना अच्छा नहीं आता, बट ये है कि मरून से जो है लिपस्टिक वो थोड़ी सी पिंक ग्लो की तरफ चली जाती है। सो, यहाँ पर मैं अपना D I Y makeup setting spray apply कर रही हूँ ताकि मेरा मेकअप लॉन्ग लास्टिंग हो सके, फिक्स हो सके। D I Y makeup setting spray अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो मैं आई बटन पे वीडियो डाल दूंगी, आप देख सकते हैं। सो, यहाँ पर ओवरऑल मेरा ये मेकअप लुक कंप्लीट होता है। अगेन I hope कि आपको ये मेकअप वीडियो पसंद आई होगी, I look पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, एज़ यूजुअल शेयर भी कर दें। अच्छा, यहाँ पर ना एंड में मुझे लग रहा था कि आईज़ को थोड़ा सा और ग्लो करना चाहिए, तो जस्ट मैं सेंटर में ये प्रेस ऑन ग्लिटर्स होते हैं, लाइक जैसे मिस रोज़ के ग्लिटर्स होते हैं कि आप फिंगर पे फिंगर से इजीली अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल वैसे ही ये ग्लिटर्स हैं। इनको जस्ट मैंने centre of the eyelid apply किया है।
Tonight, I'd lie for you, baby. Honestly.